में अवास जोजनाना जो घर बनाए जा रहे हैं वो किसने बनाए जा रहा है अब भी सम्स and επमाजबा दिखे दाक्तर लुहिया के आंदोलन में नरा लगाते थे मांग रहा है हिंदुस्तान रोटी कप्रा और मकान अज नरेंडर मोधी हर हिंदुस्तान को रोटी कप्रा और मकान देने के लिए पर्षी बद्ध हैं अरुत औरे कदम के उठा रहे हैं रोटी भी दे रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर रोटी मिलेगी तब जब किर्शी की उन्त ही होगी तब, किर्शी की उन्त ही होगी तब, जब खेत में पानी जाएगा तब, दीन जैलू पाजिहार रोहिया कहते थे, हर खेत में पानी हो, हर खेत हाथ को काम हो, जब खेत में पानी जाएगा, तो खेतों में हर्याली आएगी, तब उनके चेहरे प इर्धन गरीब, उनमें खुताली होगी, उनमें खुताली आएगी, ये बरे लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है, अज हिंदुस्तान में, गाउ के अंदर जो किसान है, बधान मंत्री जी ने अभी, सरकार में घोशना की है, बजट में, किसानों को, हर किसानों को जो पूत लोग ऐसे हैं, बरे लोग, जो उपहास करते हैं, कोई कहते हैं, सफरा रुपया रोजी मिलेगा, दिल्ली के एंसियार में भसने वाले किसान, जिनके लिए छो हजार रुपया को चीमत नहीं है, ये टीवी वाले, ऐसे किसानों के मुँँ में, वो भोपा लगा के, अ अध्यक्ष महोदे, जो दिल्ली के एंसियार में हैं, उनकी सारी जमीन चली गई है, कारखाने बन गए, मानेसर के किसान से पूछा गया, मानेसर गाह में मेरी जिस्जेदारी है, वहां किसी के पास में खेती की जमीन नहीं, तभी कारखाने में चले गए, फोरी महु जमीन ह उनके लिए छो हजार रुपिया कोई कीमत है क्या वो दस हजार बीस हजार रुपिया रोज खराव खरच करते हैं लेकिन एक सरफ मैं जिस बिहार से आता हूँ पुर्वी उतर परदेश के लोग है या कहीं भी हिंदुस्तान के आसाम में और बंगाल में लोग है या उड़िसा में लोग हैं ऐसे गरीब लोग हैं उन करीब लोगों के लिए छो हजार कीमत रखता है उनके घर में खुषाली आरही है अग जब ऐसे गरीब किसान से पूछा गया उन्होंने कहा कि यह 3000 रुपिया हमारे लिए बहुत महतुव रखता है हमारे लिए इसकी कीमत है हमारे घर में खुशा ली आएगी ये 6,000 रुपया जो जिन गरीब किसानों को मिलना है मेरे गाउ में किसान हैं उनके हर के चेहरे परिशबास से खुशी आई कि हरा आदमी को 100% किसानों को 6,000 रुपया उनके खाते में जाए